Hello everyone, welcome to competition career point. मैं आज आप लोगों के लिए हिंदी भाषा के इतिहास के अंतर्गत हिंदी भाषा और नागरिक लिपि का मानकीकरण से 25 वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट वन हम लोग कवर करेंगे। इसमें जितने भी प्रश्न मैंने लाया हूं सारे आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे और जो प्रीवियस ईयर में एग्जाम में पूछे भी गए हैं इस टॉपिक से और आने वाले एग्जाम में भी ऐसे ही प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। इसमें एक प्रैक्टिस सेट टू आएगा, उसमें भी हम लोग और डिटेल से करेंगे। इसमें जितने भी प्रश्न हैं उसके अलावा और भी जो महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे उसे भी हम लोग कवर करेंगे। शुरुआत करने से पहले Jharkhand PGT Hindi का तैयारी कर रहे हैं, किसी प्रकार का नोट्स चाहिए या टोटल सिलेबस का, इंडिविजुअल खंड का, टोटल खंड का, तो आप seven double zero four five zero one four eight six पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ओनली व्हाट्सएप करना है, डोंट कॉल. शुरुआत करते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। हिंदी भाषा का मानकीकरण करने वाली संस्था को किस नाम से जाना जाता है? हिंदी भाषा अध्ययन वाला, हिंदी भाषा अध्ययनशाला, केंद्रीय हिंदी निदेशालय, हिंदी भाषा प्रवर्तक संस्थान, केंद्रीय हिंदी विकास संस्थान। तो यहाँ से आप लोग खुद से टेस्ट लगा सकते हैं, खुद से एनालिसिस कर सकते हैं, क्योंकि इस टॉपिक से भी दो से तीन प्रश्न बनेंगे आपको एग्जाम में। तो विकल्प यहां से आपका बिल्कुल बी सही हो जाए, सही जवाब हो जाएगा, केंद्रीय हिंदी निदेशालय। नेक्स्ट है, केंद्रीय हिंदी निदेशालय की ओर से देवनागरी लिपि तथा हिंदी वर्तनी का मानकीकरण का प्रकाशन किस वर्ष हुआ? तो जो विकल्प दिए हैं आप लोग के पास उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ अड़सठ। तो यहां से जो सही विकल्प होगा उन्नीस सौ तिरासी, विकल्प ए सही जवाब। नेक्स्ट प्रश्न जो है, मानक देवनागरी वर्णमाला भारत के शिक्षा मंत्रालय के द्वारा कब प्रभावित की गई थी? अठारह सौ पैंसठ, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ पचपन। तो यहां से जो विकल्प सही होगा विकल्प बी हो जाएगा उन्नीस सौ छियासठ। देवनागरी लिपि और हिंदी वर्तनी मानकीकरण उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में किसने प्रकाशित किया था? विकल्प है आपके पास केंद्रीय हिंदी निदेशालय, भारतीय हिंदी परिषद, हिंदी भाषा परिषद, हिंदी सलाहकार समिति। तो यहां से बिल्कुल क सही जवाब हो जाएगा केंद्रीय हिंदी निदेशालय।
हिंदी वर्तनी का मानकीकरण कब किया गया था? उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ तिरसठ। तो यहां पर आपका जो सही विकल्प होगा विकल्प बी उन्नीस सौ सड़सठ। नेक्स्ट है, केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना कब हुई है? तो यहां से विकल्प आपका बी सही जवाब होगा 1960। इसके बारे में थोड़ा डिटेल जान लेते हैं हम लोग। हिंदी के प्रसार के लिए तथा संपूर्ण भारत की एक भाषा के रूप में इसे स्थापित करने के लिए केंद्रीय स्तर पर बहुत सारे प्रयास किए गए हैं। सन 1 मार्च 1960 में स्थापित केंद्रीय हिंदी निदेशालय जो कि नई दिल्ली में स्थित है की स्थापना की गई है। इसका जो मुख्य कार्य है, केंद्रीय हिंदी निदेशालय का मुख्य कार्य है शब्दकोशों, विश्वकोशों और हिंदी भाषियों के लिए पाठ्य पुस्तकों का प्रकाशन करना। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में उत्तर प्रदेश सरकार ने किसकी अध्यक्षता में एक समिति गठित की जिसने 12 खड़ी मात्रा व्यवस्था अनुस्वार और अनुनासिक से संबंधित महत्वपूर्ण सुझाव दिए थे? विकल्प आपके पास हैं विनोबा भावे, सावरकर बंधु, आचार्य नरेंद्र देव और श्रीनिवास। तो यहां से विकल्प आपका सी सही जवाब होगा, आचार्य नरेंद्र देव। नेक्स्ट है, नागरी लिपि में मात्राओं के व्यंजन के बाद दाहिनी ओर अलग से रखने का सुझाव किसने दिया? सावरकर बंधु, बाल गंगाधर तिलक, गोरख प्रसाद, श्याम सुंदर दास। तो यहां से विकल्प सी सही होगा, गोरख प्रसाद। काशी नागरी प्रचारिणी सभा ने किस वर्ष अ की बारह खड़ी बारह खड़ी को अस्वीकृत कर दिया गया था? तो यहां से आपको जो विकल्प हैं 1940, 1950, 1946, 1945। तो विकल्प डी हो जाएगा 1945। नेक्स्ट है, किसने देवनागरी लिपि में सौरों के लिए अ की बारह खड़ी तैयार किया? सावरकर बंधु, श्रीनिवास, बाल गंगाधर तिलक, डॉक्टर गोरख प्रसाद। तो यहां से होगा विकल्प ए सावरकर बंधु। नेक्स्ट है, देवनागरी लिपि में किसने पंचमाक्षर के स्थान पर अनुस्वार के प्रयोग का सुझाव दिया? डॉक्टर गोरख प्रसाद, सावरकर बंधु, डॉक्टर श्याम सुंदर दास, बाल गंगाधर तिलक। तो बिल्कुल विकल्प सी सही जवाब होगा, डॉक्टर श्याम सुंदर दास। नेक्स्ट है, तिलक फॉन्ट या केसरी फॉन्ट में कितने टाइप के फॉन्ट का सुझाव दिया गया था? 200, 190, 196, 195। तो विकल्प बी हो जाएगा 190।
नेक्स्ट प्रश्न जो है, मूल देवनागरी लिपि में वर्णों, संयुक्त, संयुक्ताक्षरों और मात्राओं आदि को मिलाकर कुल कितने टाइप हैं? तो यहां से जो विकल्प हो जाएंगे 400, 402, 403, 430। तो विकल्प यहां से सी सही जवाब होगा 403। नागरी लिपि के लिए लोक नागरी नाम किसने दिया? आचार्य नरेंद्र देव, आचार्य विनोबा भावे, रविन्द्रनाथ टैगोर, राजा राम मोहन राय। तो बिल्कुल यहां से विकल्प बी सही जवाब होगा आचार्य विनोबा भावे। पंद्रहवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गठित लिपि सुधार परिषद की 28-29 नवंबर उन्नीस सौ तिरपन में हुई बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? Doctor Zakir Hussain, doctor Sarvepalli Radhakrishnan, Shri Shri B V Giri, Shri B D Jatti. तो यहां से विकल्प बी हो जाएगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार की समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा, आचार्य नरेंद्र देव, संपूर्णानंद। तो विकल्प डी जो है इनमें से कोई नहीं, विकल्प सी सही जवाब होगा। किस विद्वान ने देवनागरी लिपि के स्थान पर रोमन लिपि स्वीकार करने का सुझाव दिया था? महात्मा गांधी, सुनीति कुमार चटर्जी, काका कालेकर, विनोबा भावे। तो यहां से जो विकल्प हो जाएगा बी हो जाएगा सुनीति कुमार चटर्जी। वीवीआई प्रश्न ये है। नेक्स्ट है, देवनागरी में अ के बारह खड़ी का सुझाव किसने दिया था? नरेंद्र देव, काका केलकर कालेकर, डॉक्टर श्याम सुंदर दास, विनोबा भावे। तो यहां से जो विकल्प हो जाएगा विकल्प बी होगा काका कालेकर। नेक्स्ट है, नागरी लिपि सुधार समिति के संयोजक संयोजक कौन थे? संयोजक कौन थे? काका केलकर, श्रीनिवास, भारतेंदु हरिश्चंद्र, आचार्य नरेंद्र देव। तो यहां से बिल्कुल ए सही जवाब होगा काका काले कालेलकर। नेक्स्ट है, देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग किस राज्य में हुआ माना जाता है? महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात। तो बिल्कुल डी सही जवाब होगा गुजरात। नेक्स्ट है, मानव के मस्तिष्क से निकली हुई वर्णमालाओं में नागरी सबसे अधिक पूर्ण वर्णमाला है। देवनागरी लिपि से संबंधित यह कथन किसका है? तो यहां से जो विकल्प सही जो होगा विकल्प ए होगा जॉन गिलक्राइस्ट।
संसार में यदि कोई सर्वांग पूर्ण अक्षर है तो देवनागरी है, देवनागरी के हैं। देवनागरी लिपि से संबंधित यह कथन किसका है? आइजक पिटमैन, गिलक्राइस्ट, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल। तो विकल्प ए हो जाएगा सही जवाब, आइजक पिटमैन। नेक्स्ट है, देवनागरी अक्षरों से बढ़कर पूर्ण और उत्तम अक्षर दूस-, दूसरे नहीं हैं। देवनागरी लिपि से यह संबंधित यह कथन किसका है? तो यहां से विकल्प बी सही हो जाएगा, प्रोफेसर मोनियर विलियम, विलियम्स। नेक्स्ट है, देवनागरी दुनिया की सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि है, यह कथन किसका है? तो यहां से विकल्प डी सही जवाब हो जाएगा, राहुल सांकृत्यायन। आज का अंतिम प्रश्न जो है, नागरी लिपि से बढ़कर वैज्ञानिक लिपि मैंने पाई नहीं, देवनागरी लिपि के संबंध में यह कथन किसका है? तो Acharya Vinoba Bhave, sir Isaac Pitman, Rahul Sankrityayan, Grierson. तो यहां से विकल्प ए सही जवाब होगा, आचार्य विनोबा। ये थे हिंदी भाषा और नागरी लिपि के मानकीकरण से टॉप 25 प्रश्नोत्तर। इसके बाद एक सेशन और जाएगा जिसमें हम लोग, अ, लगभग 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 60 तक प्रश्नों का हल करेंगे, छब्बीस से लेकर 60 तक प्रश्नों का सोल्व करेंगे या 50 तक। Okay, thank you so much for watching my video.